नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। सबसे पहले आपका जो मेजर क्वेरी है आपके जॉब सेटलमेंट्स के रिगार्डिंग, तो यहाँ पर उसके बारे में बात करने के बाद ओवरऑल palm reading पर आएंगे। जब भी हथेली में सूर्य के क्षेत्र पर क्रॉस का साइन बन जाता है तो ये जॉब के रिगार्डिंग कभी भी सेटिस्फेक्शन नहीं देता है, क्योंकि यह एक नेगेटिव साइन होता है आपके करियर और क्वालिटीज़ डेवलपमेंट करने के लिए भी। क्वालिटीज़ डेवलपमेंट करने के बारे में ध्यान से समझिएगा कि जैसे आपके अंदर स्किल्स, स्पेशलाइजेशन, नॉलेज सब कुछ है, आप उसका उपयोग करके बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी देते हैं या फिर अपने तरफ से हार्ड वर्क भी करते हैं, लेकिन उसके रिगार्डिंग जो credit, reward, award, success, enough gains जो होने चाहिए, जो आपके हक में होने चाहिए, वो चीज़ आपको नहीं मिलता है, जिस कारण से अनसेटिस्फेक्शन, इनसिक्योरिटी, अनस्टेबिलिटी जैसे प्रॉब्लम फेस करने पड़ते हैं और बेफिजूल का नाम खराब होना, अपनों लोगों के द्वारा षड्यंत्र देखने को मिलना, बहुत सारे लोगों के अंदर जेलसी टाइप का इश्यूज भी देखने को मिलना, यानी ओवरऑल ये कॉम्बिनेशन जॉब या किसी के अंडर में काम करने के लिए फ्रूटफुल नहीं होता है। आप चाहे कितना भी जॉब में चेंजेस कर लें, कहीं भी चल जाएं, लेकिन आपको इनफ सेटिस्फेक्शन इस केस में नहीं मिलेगा। कारण इसके पीछे हम अगर लक लाइन पे भी आएँ, अनदर पाम पिक पे जाएंगे तब डिटेल में बात करेंगे, तो आपकी लक लाइन में भी एक तरीके से चेंजेस बहुत ज़्यादा है, जो बार बार करियर में तो चेंजेस दिखा रही है, लेकिन करियर में स्टेबिलिटी, सेटिस्फेक्शन जैसे कॉम्बिनेशन कहीं ना कहीं कम है। यहाँ पर आपको स्ट्रिक्टली यह सजेस्ट किया जाएगा कि आप सन रेमेडी करें, साथ में आप कोई भी अपना साइड वर्क, बिजनेस या सर्विस, कुछ भी एक ऐसा काम जिसमें आपके पास राइट्स, इंडिपेंडेंसी, अथॉरिटी या पावर हो, जहाँ पर आप एटलीस्ट जॉब के तरह से कोई भी परफॉर्मेंस ना कर रहे हो, उस काम में आपको ज़्यादा प्रोग्रेस है, क्योंकि आपका जो Mercury mount, Mercury finger, even Mercury line भी डेवलप अच्छा है। माइंड लाइन के एंड में बाइफोर्क का sign business luck, business and और मल्टीटास्किंग नेचर देता ही है। इस जगह पे जितनी तरक्की आपको मिल सकती है उतनी जॉब में कभी भी कैसे भी नहीं मिलेगा। जुपिटर माउंट के ऊपर में जो स्क्वायर का साइन हमें दिखाई दे रहा है, ये भी बहुत अच्छा लक देता है टीचिंग या कंसल्टेशन लाइन के रिगार्डिंग, स्टडीज़ या स्पिरिचुअल वे में ग्रोथ करने के रिगार्डिंग, फैमिली और मैरिड, इकोनॉमिकल कंडीशन, इन सब के रिगार्डिंग सिक्योरिटी दे ही रहा है। लेकिन अगर प्रोफेशनली वे में बात करें तो आपकी क्वालिटी ऐसी है कि आप टॉप पोजीशन या अथॉरिटी पर काम करें। अब यहाँ पर पहुँचने में जॉब के द्वारा स्टेप बाय स्टेप बहुत देरी या डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ता है, इसलिए सन रेमेडी के साथ में ये साइड वर्क के रिगार्डिंग डेफिनेटली आप सोचें, वर्क करें, इससे आपको बहुत ज़्यादा बरकत और उन्नति या संतुष्टि अपने कार्य करियर के रिगार्डिंग मिल सकेगा। फिलहाल हम बात करेंगे ओवरऑल पाम के एनालिसिस के अतिरिक्त, और यहाँ पर हम देख सकेंगे कि फिंगर की लेंथ आपके पाम के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा लॉन्ग भी नहीं है, शॉर्ट भी नहीं है, नॉर्मल है। ये व्यक्ति को मिलनसार किस्म का बनाता है, हर जगह एडजस्ट कर जाते हैं, सभी लोगों से संबंध अच्छे बना सकने में, मित्रतापूर्वक स्वभाव रख सकने में, जल्दी घुल मिल जाने में, लंबे रिश्ते निभा सकने में, एक तरीके से फ्लेक्सिबल एडजस्टिंग नेचर भी यह क्रिएट करता है। अब फिंगर के बीच में जब ऐसे गैप मेंटेन हो और मनी ट्रायंगल थोड़ा बहुत भी ओपन हो गया हो, पैसा किसी भी हालत में नहीं रुकेगा, क्योंकि यह अधिक खर्चीले स्वभाव को independent nature, independent mindset, open mindset और एक तरीके से अपने अनुसार मन मुताबिक काम करने की योग्यताओं को बढ़ावा देता है। अब इस कंडीशन में गैप्स और मनी ट्रायंगल पूरा नहीं होना, लाख रुपए भी आ जाए पैसा कहाँ कैसे जाएगा ये समझ में नहीं आएगा, लीकेज होता है इसमें मनी का। इन्वेस्टमेंट करना, पैसा अपने पास कम रखना, कहीं ना कहीं पैसा फंसाए रखना एक बहुत प्रैक्टिकल सरल उपाय आपके लिए रहने वाला है। दूसरा, इस कंडीशन में आप अपने मरकरी की लाइन को डेवलप करने के लिए अपने अंदर में अपने स्किल्स या क्वालिटी, जिस क्वालिटी की हमने सन पे बात की थी, वो सारी क्वालिटी आप किसी और को दे रहे हैं, किसी और के लिए काम कर रहे हैं, वो थोड़ा बहुत भी अपने लिए काम करेंगे, अपनी स्किल्स को डेवलप करेंगे, मरकरी लाइन भी डेवलप हो जाएगा, जिसके कारण मैनेजमेंट, कैलकुलेशन, ऑर्गेनाइज वैसे काम करने की आदत, ये तीन चीज़ भी डेवलप हो जाएगी। और फिर उसके बाद आपके पास कभी भी सेविंग्स के रिगार्डिंग इश्यूज या अननेसेसरीली एक्सपेंसेस ऐसे इश्यूज देखने को मोस्ट प्रोबेबली नहीं मिलेगा। यहाँ पर लिटिल फिंगर की जो लेंथ है थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक पहुंची है। ये communication skills, marketing skills, work management improve करता है। अपनी बात को सही ढंग से कह पाना, समझा पाना और एक समय पर एक से ज़्यादा काम भी कर पाना, ये योग्यता ये दे रहा है। बेसिकली ये सारे कॉम्बिनेशन बिजनेस के लिए फ्रूटफुल रहते हैं, क्योंकि वहाँ पर हमें इमीडिएट एक्शन या डिसीजंस भी लेने पड़ते हैं। और ये फिंगर इस बात को इंडिकेट कर रहा है कि आप इन्फॉर्मेटिव इंसान हैं, आपके पास तमाम तरह के इन्फॉर्मेशन नॉलेज रहने वाला है। उसका यूटिलाइजेशन जब आप अपने लिए करेंगे तो आपको बहुत फ्रूटफुल रिजल्ट मिलने लगेगा। और इसके बेनिफिट्स के कारण चंद्र की आड़ी रेखा जो मन विचलित रखती है, मन एकाग्रचित नहीं रह पाता है, बहुत ज़्यादा भटकता है, ये आपका नियंत्रित होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ में देखेंगे हम तो दोनों की लेंथ में कोई फ़र्क नहीं है, एक समान की लेंथ है। ये एक तरीके से observative, researching, deep thinker type का नेचर देता है। लीडरशिप क्वालिटी हो गई और रिस्क टेकिंग नेचर हो गया, रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर हो गया, या फिर यूनिक वे से काम करने की आदत हो गई, ये दोनों चीज़ आपके अंदर एक समान की रहने वाली रहेगी। खासकर जब भी लिटिल फिंगर बाकी फिंगर से इंडिपेंडेंट हो जाए तो आप जैसे जातक सुन सबकी लेते हैं लेकिन करते अपने मन की हैं। फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाएं ज़्यादा हैं तो इस कंडीशन में रिश्ते नाते संभालने की काबिलियत या फिर रिलेशनशिप मैनेजमेंट ये अच्छा देता है। फिंगर के नोट्स यहाँ पर डेवलप क्लियर कट होने लग रहे हैं तो स्पष्टवादिता आपके अंदर बढ़ने लगेगा। फेलेंजेस और इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक जा रही है, जिसके कारण स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये बढ़ाने लगेगा। शुक्र माउंट डेवलप अच्छा है, लग्जरीज, कंफर्ट, रॉयल्टी लाइफ में इनफ रहने वाला है। चंद्र भी डेवलप है लेकिन लाइंस बहुत ज़्यादा होने के कारण ये ट्रैवलिंग्स को unnecessarily worries, thinking, over thinking, बेफिजुल की चिंताएं और शुक्र से ये वाली जो रेखा आ रही है जो चंद्र को कनेक्ट कर रही है, इसे विया लाइसा विया कहा जाता है। ये एक तरीके का एडिक्शन भी दे सकता है। तो इस कंडीशन में ज़रूरी नहीं कि एडिक्शन आए, लेकिन एडिक्शन आने के चांसेस बहुत हाई होते हैं, इसलिए गलत संगत आदत लोगों से बच करके रहना चाहिए। जुपिटर माउंट आपका एक्टिव बहुत अच्छा है, आपके पास नॉलेज, विजडम, एक तरीके से एडवाइस, गाइडेंस के रिगार्डिंग सपोर्ट की कमी, फैमिली लाइफ का सुख, ये सब कुछ बहुत अच्छा रहेगा। यानी एडवाइस गाइडेंस की कमी लाइफ में नहीं रहेगी, आपको पर्याप्त मात्रा में मिलेगी और आप, आप भी इवन दूसरों को देते हुए पाए जाएंगे। जुपिटर अच्छा होता है, बच्चे का जीवन बहुत अच्छा होता है, बच्चों के द्वारा भाग्य अच्छा आता है या सहयोग अच्छा मिलता है, संस्कारी बच्चे निकलते हैं। मरकरी माउंट अच्छा होने के कारण ये बिजनेस लक दे ही रहा है, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल्स को डेवलप कर देता है, अपने बात को सही ढंग से समझा पाना, कन्विंस कर पाना, एट the end अपना काम करवा सकना, ये सब कॉम्बिनेशन इसमें अच्छे होते हैं। अब यहाँ पर हम देखेंगे सबसे पहले आपके लक लाइन के विषय में। तो लक लाइन आपके हाथ में सेल्फ मेड है और ये लक लाइन mind line पे पहले रुकी है, फिर माइंड लाइन से हार्ट लाइन से कनेक्ट की है, फिर अनदर लाइन से यहाँ पर क्रिएट हुई है। जब लक लाइन mind line पे मेजरली रुक, रुकती है तो अपने खुद के डिसीजंस के कारण अपने करियर में चेंजेस करते हुए पाए जाते हैं। यहाँ पर इस चीज़ का ध्यान रखिए कि self made luck line mind line पर रुकने के कारण आपको कभी भी आवेश में आकर के या बिना सोचे समझे या तुरंत में काम करने से बचना चाहिए, या आपके बहुत सारे काम जो पेंडिंग है उसको रोकेगा, या फिर एक तरीके से काम होते होते रुकना या फिर अनसेटिस्फाइड हो जाना, ऐसे प्रॉब्लम फेस आपको डेफिनेटली करवाएगा। और इसी लक लाइन में आप देखेंगे बारीकी से तो आपको राहु की रेखाएं भी अलग अलग समय पर आकर के काट रही हैं, लेकिन आपके जीवन में बहुत अच्छा समय करियर के बिहाफ पर आने वाला है बहुत जल्द, और वो समय आपके जीवन में approximately forty seven and eight का रहने वाला है। क्योंकि इस पीरियड में अच्छी बात ये हो रही है कि जो लक लाइन है वो स्ट्रांगली सैटर्न से कनेक्ट कर रही है और एक लक लाइन इधर से सन के तरफ भी ट्रांसफ़र हुई है, जिसके कारण यह आपकी लाइफ में पोजीशन, पावर, अर्निंग कैपेबिलिटी और इन्वेस्टमेंट्स, इन सभी चीज़ों को इंक्रीज़ करने वाला है। फिलहाल आते हैं आपके ओवरऑल पाम के एनालिसिस के अतिरिक्त, तो जुपिटर माउंट के ऊपर सबसे पहले बात करेंगे। जुपिटर माउंट जब भी इस तरीके से डेवलप होता है तो कभी भी लाइफ में रिसोर्सेज की, सुख सुविधा, संसाधन में जो भी कुछ आपको चाहिए वो कुछ समय के बाद आपको मिलेगा। सोसाइटी में स्टेटस, फैमिली सपोर्ट या फैमिली में स्टेबिलिटी और जीवन में किसी भी तरह के तकलीफ परेशानी से निकलने की योग्यता, ये सारी कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाती है, क्योंकि नॉलेज, विजडम और आध्यात्मिकता में यह लगातार उन्नति कराते रहता है, जिसके माध्यम से हमें समाधान मिलते हैं या पुण्य बढ़ता है, जिससे ये सारे मसले ख़त्म होने लगते हैं। अब इसी के अतिरिक्त जब स्क्वायर जैसा साइन डेवलप होने लगे तो ये प्रोटेक्शन का इतना प्रोमिनेंट साइन होता है कि लाइफ में चाहे कितनी ही प्रॉब्लम्स क्यों ना हो या कितनी ही नेगेटिव लाइंस पाम में क्यों ना हो, उनके ज़्यादा एक तरीके से ख़राब रिजल्ट हमें मिल नहीं पाते हैं, क्योंकि जुपिटर की ब्लेसिंग्स के कारण आपके एंसेस्टर, कुल देवी देवता या माता पिता के आशीर्वाद कृपा के कारण और आपके धर्म कर्म के भी कारण बहुत सारे मुसीबत और परेशानी से बाल बाल बचते हुए निकलते हैं। ये कॉम्बिनेशन प्रोफेशनल वे में एज अ कंसल्टेंट या टीचर व्यक्ति को ग्रोथ इसलिए कराता है क्योंकि आप उसमें अपने नॉलेज एक्सपीरियंसेस का प्रॉपर यूटिलाइजेशन कर सकेंगे, किसी को शो करने में, किसी को देने में या अपने नॉलेज के बिहाफ पर दूसरों को लाभ पहुंचाने में। ओवरऑल इस कंडीशन में इंडिपेंडेंट वर्क या किसी भी वर्क के रिगार्डिंग टॉप पोजीशन या अथॉरिटेटिव वर्क करने से बहुत फ़ायदा मिलता है और ये combination definitely multiple properties, prosperity, wealth और स्टेबिलिटी लाइफ में लेकर के आती है। जितना ज़्यादा आप दान धर्म पूजा पाठ धर्म यानी धर्म कर्म करेंगे उतना ज़्यादा आपके लाइफ में ये सारा सुख बढ़ता जाएगा। और इधर भी यव का साइन ऐसे ही नहीं बना है, इसे बुद्धा आइज कहते हैं और ये कॉम्बिनेशन भी व्यक्ति के लाइफ में स्पिरिचुअलिटी एंड एंड मटेरियलिज्म ये दोनों बहुत अच्छा देने वाला रहता है। जुपिटर पे जब इसके अलावा भी कुछ हाड़ी रेखाएं देखने को मिल जाए तो इस कंडीशन में बच्चे बहुत लायक, संस्कारी या सफल होते हुए जीवन में देखने को मिलते हैं। इसलिए बच्चों का भाग्य भी अच्छा रहने वाला है और बच्चों से इन रिटर्न भी आपको बहुत सुख मिलने वाला रहेगा। छोटी छोटी प्रोग्रेस लाइन जब ऊपर की तरफ हो तो एम्बिशियस डेफिनेटली बनाती है, अपने लिए कम दूसरों के लिए ज़्यादा बनाती है। जैसे सोसाइटी के लिए अपने आप को सर्व करना, दूसरों के लिए काम करना, दूसरों के लिए हमेशा आगे रहना, इस प्रकार की नीयत आपके अंदर हमेशा से रहेगी। तो जुपिटर अच्छा है हेल्थ में और अर्निंग में, यह स्टेबिलिटी एंड सक्सेस देने वाला भी आपको रहेगा। सैटर्न माउंट और बाकी सब के लिए हम आते हैं अनदर पाम पिक पे। तो इस पाम पिक में आप क्लियरली देख सकेंगे अपने सैटर्न माउंट एंड लाइन को। तो सबसे पहली बात यहाँ पर सैटर्न माउंट आपका कुल मिलाकर के डेवलप ठीक है। सैटर्न एंड सन के मिड का जब ये पोर्शन डेवलप होता है तो ये कॉम्बिनेशन थोड़ा सीरियसनेस व्यक्तित्व में देता ही है। इस कंडीशन में एकांत प्रिय किस्म का व्यक्तित्व होने लगता है, भीड़ से अलग रहना, खुद को ज़्यादा समय देना, गंभीरतापूर्वक किसी भी कार्य को करना। अगर आप रेगुलर बेस मेडिटेशन और योगा नहीं करेंगे तो ये कॉम्बिनेशन आपको मूड स्विंग्स प्रॉब्लम देगा और हर काम में चिड़चिड़ाहट, अड़चन, बाधाएं या देरी देगा, क्योंकि सैटर्न और सन की एनर्जी इसमें मिक्स रहती है, जिसके कारण लेट लतीफ़ी या फिर नाम खराब होने के योग बनते हैं। उस चीज़ को हम मेडिटेशन के द्वारा, ताकि आपकी इमोशन स्टेबल रहे, और योगा या किसी भी मंत्रास के चैंटिंग के द्वारा बड़ी सरलता से ठीक कर सकते, ताकि सन जो consistency, name, fame and success का कारक है वो भी मिल सके, जॉब स्टेबिलिटी आ सके और सैटर्न यानी आपके कर्माज में डीले या रिजल्ट में डीले या सेटिस्फेक्शन में प्रॉब्लम्स ना हो सके। सैटर्न माउंट पहली बात डेवलप ठीक है। मल्टीपल जब लाइन इधर अवेलेबल हो तो ये टेम्परेरी बेस्ड अपॉर्चुनिटीज़ को रिप्रेजेंट करती है। ओवरऑल ये कॉम्बिनेशन ओल्ड एज के लिए अच्छा माना गया है क्योंकि स्टेबिलिटी बहुत होती है। बायफोर्क का कॉम्बिनेशन खर्चे भले ही ज़्यादा दे, लेकिन आप जैसे जातकों के जीवन में पैसों की कमी तंगी नहीं होती। आपके पार्टनर भी अर्निंग करते हुए या स्टेबल जॉब से हैं, सिर्फ इसी कारण से क्योंकि सैटर्न कर्मास को या पुण्य या पूर्व कर्मास को भी इंडिकेट करता है और बायफोर्क के कंडीशन में हमेशा पार्टनर अर्निंग करते हुए पाए जाते हैं।
यहाँ पर आपका जो लक लाइन की हमने बात की थी कि सैंतालीस एंड एट से अच्छे इंडिकेशंस आ रहे हैं, तो इसलिए आ रहे हैं क्योंकि आपकी जो ये लक लाइन है ये सीधे सैटर्न को कनेक्ट की है, बाकी कोई लक लाइन सैटर्न से डायरेक्टली कनेक्ट नहीं की है। तो सैटर्न से जब भी लक लाइन कनेक्ट करती है तो वो वह काम पूरा होता है या सफलता मिलती है और संतुष्टि मिलती है। यहाँ पर जो इस तरीके के लाइंस जो सन के तरफ झुक झुक कर निकल रहे हैं, ये सब लाइंस आपके लाइफ में सक्सेस एंड इन्वेस्टमेंट्स को इंक्रीज करने वाले हैं, क्योंकि जब भी मार्स, ये मार्स का पूरा जोन है और यहाँ पर स्क्वायर रेक्टेंगल ऐसे जब भी साइन बनते हैं तो मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ के योग यह डेफिनेटली डेवलप करता है। तो आपके प्रॉपर्टीज़ में डेवलपमेंट सैंतालीस एंड एट से बहुत होने लगेगा और अर्निंग कैपेबिलिटी में भी बहुत ज़्यादा सुधार होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर आपके लक लाइन के ऊपर में एक चीज़ और गौर करिए कि बहुत सारी मरकरी लाइंस बार बार और सन लाइन भी इवन कट के निकली हुई है। ये सब अर्निंग कैपेबिलिटीज़ को, नॉलेज को, स्किल्स को डेवलप करती है, जो ट्वेंटी सिक्स सेवन में, थर्टी वन एंड टू में और थर्टी सिक्स में भी आपके लाइफ में आई है अच्छे रिजल्ट्स देने। और अगर ये आपकी लाइन स्ट्रांग हो गई या मनी ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन और मजबूत हुआ, then after पैसा अच्छा आना, रुकना या सदुपयोग होना हमें देखने को मिल जाएगा। और जितनी भी लाइंस यहाँ पर मून से जुड़ रही है, ये फॉरेन कनेक्शन या ट्रैवलिंग्स और बाहरी दुनिया लोगों के सहयोग, पार्टनर के सपोर्ट, इन सब चीज़ों को भी इंडिकेट कर रहा है। तो ओवरऑल ये लक लाइन में स्टेबिलिटी पूर्ण रूप से सैंतालीस एंड एट से आ रही है, क्योंकि इस पीरियड में आप देखेंगे तो ये लक लाइन बहुत स्मूथली शार्पली रन कर रही है। सैटर्न पर जब खुद की सनलाइन हो जो ऊपर से नीचे की तरफ आती है, तो ये कॉम्बिनेशन कभी भी पैसों की कमी तंगी होने नहीं देता है। अपॉर्चुनिटीज़ की कमी नहीं होती इस रेखा के द्वारा और छोटी छोटी इन रेखाओं के द्वारा। और ओल्ड एज यानी फिफ्टी टू थ्री के बाद का पीरियड बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाता है, जो आपके लाइफ लाइन पे भी दिख रहा है कि लाइफ लाइन पे कोई स्ट्रेस स्ट्रगल लाइन नहीं है और बहुत ही स्ट्रांगली रेखाएं अब जो है मून से कनेक्ट कर रही है, तो बर्थ प्लेस से दूर पूर्ण रूप से सेटलमेंट होने के चांसेस यह कंफर्म कर दे रहा है। तो यहाँ पर आपके डिज़ायर, एम्बिशन, गोल, ये सब कुछ अचीव होना शुरू हो जाएंगे सैंतालीस और एट के मिड से। सूर्य के क्षेत्र पर जब सन माउंट दबा हुआ हो तो जॉब छोड़ नहीं पाते, या फिर जॉब में ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है लेकिन जॉब छोड़ कुछ अलग काम करना ये मुश्किल होता है, क्योंकि कॉन्फिडेंस की कमी होती है, इनसिक्योरिटी की भावना बहुत ज़्यादा तीव्र होती है और रिस्क लेने से कहीं ना कहीं थोड़ा पीछे हटते हैं। अब इसी कारण से आपकी जो सन लाइन है वो है तो स्ट्रॉन्ग, क्योंकि इसने भी बायफोर्क का साइन लिया जो आपके जीवन में अच्छा पैसा या सम्मान या उन्नति लेकर के आएगा, लेकिन जो क्रॉस का साइन बना हुआ है ये नेगेटिव बहुत ज़्यादा हो जाता है। इस क्रॉस के साइन में अधिकतर पिता से संबंध में अनबन, मतभेद या दूरियां या सहयोग कम मिलना, नाम सम्मान में कमी होना, एजुकेशन में डिलेज या एजुकेशन का प्रॉपर यूटिलाइजेशन नहीं होना, कितना भी कुछ किसी के लिए किया जाए लेकिन क्रेडिट रिवॉर्ड अवार्ड मिलना बहुत मुश्किल होना, ये सब बहुत आम बात यहाँ पर होती है। सन रेमेडी इसीलिए शुरुआत से आपको फोकस किया जा रहा है कि ये इसको करना ज़रूरी है, तभी जा कर के आपको स्टेबिलिटी ओवरऑल करियर के रिगार्डिंग आएगा। अब यहाँ पर छोटी छोटी रेखाएं और भी आ रही हैं, जैसे बाहर के तरफ से भी आ रही हैं, मंगल और शनि के तरफ से भी आ रही हैं। तो ये multiple task, multiple vision, multiple interest को डेवलप कर रही है। इन फ्यूचर अगर इस जगह पर आपको फिश सिंबल डेवलप होता है तो फिर आप बहुत बड़े स्तर का काम, सम्मान या कुलदीपक बन सकेंगे। लेकिन ये कॉम्बिनेशन भी जॉब में कम, बिजनेस में ज़्यादा सफलता देता है। तो आपका सन माउंट दबा हुआ है तो इस कारण से कन्फ्यूज़न, कॉन्फ्लिक्ट्स, डिसीजंस प्रोमिनेंटली नहीं ले पाना, ऐसे इश्यूज़ का भी सामना करना पड़ता है। ओवरऑल आपकी लाइफ में देखा जाए तो इक्यावन और टू के बाद से बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट या विजडम के साथ रिकॉग्निशन, पोजीशन, पावर बढ़ने के योग हैं, क्योंकि बायफोर का साइन यहाँ पर बहुत ज़्यादा लक, सक्सेस और अर्निंग डेवलप करने वाला होता है। इसके हमें परिणाम और जल्दी चाहिए, इसीलिए इसका रेमेडी अभी से करना ज़रूरी है। छोटा मोटा ट्रायंगल बन जाए यहाँ पर तो डेफिनेटली प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग सिक्योरिटी होता है। लेकिन यहाँ जितनी भी हम बात कर रहे हैं वो दो चीज़ों के ऊपर है। पहला जॉब स्टेबिलिटी, सेकंड है रिस्पेक्ट एंड सक्सेस। तो वो सन रेमेडी के बाद ही आपको प्रॉपरली अच्छे रिजल्ट्स दे सकेगा। इधर पे भी सन और मरकरी के मिड का पोर्शन डेवलप है और लूप ऑफ ह्यूमर की आकृति बनी हुई है। ये कॉम्बिनेशन हंसमुख हास्य को भी बनाता है। जितना भीड़ में रहेंगे उतना फिर अलग खुद के लिए भी समय चाहिए रहेगा, क्योंकि लूप ऑफ सीरियसनेस का जोन भी डेवलप है। तो इसीलिए आप जैसे जातक थोड़े फ्लेक्सिबल एडजस्टिंग नेचर के हो जाते हैं, जैसा समय परिस्थिति रहेगा वैसा ढल जाएंगे। मरकरी माउंट के ऊपर मल्टीपल लाइंस होना अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी का बहुत मेन कॉम्बिनेशन है। आप जैसे जातक को पता रहता है किस व्यक्ति से कैसे बात करना है, कैसे काम निकलवाना है, किस समय क्या हाव भाव रखने हैं। बहुत जल्दी अपनापन महसूस कराना, कन्विंस कर लेना, किसी से भी थोड़े कम्युनिकेशन के बाद ही रिलेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाना, ये बहुत नॉर्मल चीज़ यहाँ पर होती है। अच्छी बात इसमें यह है कि लोगों का पकड़, हाव भाव का पकड़, समझ बहुत अच्छा ये देता है। इंफॉर्मेटिव टाइप का नेचर पर्सनैलिटी होता है, सिंपैथेटिक एंड हॉस्पिटैलिटी किस्म का नेचर होता है। बहुत सारे डॉक्टर, हीलर्स के हाथ में ये कॉम्बिनेशन पाया गया है। ज़रूरी नहीं कि आप प्रोफेशनली वहीं से बिलोंग करें, लेकिन आपके अंदर ईश्वर ने ऐसी क्वालिटीज़ दी हुई है कि आप अपने कर्म से, बातचीत से, किसी का साथ दे दे करके ही उनको हील कर सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं, पॉजिटिव कर सकते हैं। ये हो गई दूसरी बात। यहाँ पर इससे भी अलग बात ये होती है कि ये बिजनेस के लिए इतना अच्छा इसलिए माना जाता है क्योंकि मार्केट नॉलेज को ये बढ़ाता है।
अंडरस्टैंडिंग कैपेबिलिटी, ऑर्गेनाइज वे से काम करने की योग्यता, अपॉर्चुनिटीज़ गैप ग्रैब करने की योग्यता, फ्यूचर ओरिएंटेड प्रोमिनेंट डिसीजंस लेने की योग्यता भी इंक्रीज करता है। इसीलिए इस कंडीशन में शेयर मार्केट, ट्रेडिंग और बिजनेस, ये सब के लिए यह कॉम्बिनेशन अच्छा माना गया है। हृदय रेखा के अंत में गोपुच की आकृति गुड सेंस ऑफ ह्यूमर और फ्लर्टी रोमांटिक नेचर देती है, तो लंबे समय तक दुखी नहीं रह पाते हैं। कहीं ना कहीं खुशी ढूंढना, दूसरों की खुशी में शामिल होना और सेवा भाव किस्म का व्यक्तित्व यह देता है। हृदय रेखा थोड़ी फैल करके चल रही है, आप बहुत सारे इमोशन अपने अंदर दबा करके रखते हैं, तो इमोशनल ट्रबल या मूड स्विंग का प्रॉब्लम जो हमने यहाँ बात की थी वो इसी कारण से आ रहा है। तो जितना हो सके अपने आप को इमोशन से फ्री रखें। और यहाँ पर आपकी जो हार्ट लाइन है वो बायफोर्क के साइन में अवेलेबल है, जैसे विष्णु सिंबल कहते हैं। इस कंडीशन में हमेशा स्टार्टिंग लाइफ टफ होता है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ता है या किसी काम को लेकर टाइम ड्यूरेशन बढ़ता है, ग्रोथ मिलता जाता है। फ्रेंडली फ्रैंकली टाइप का नेचर यह बिल्ड करता है, रिलेशनशिप मैनेजमेंट स्ट्रॉन्ग करता है। आप जैसे जातक एक समय पर प्रैक्टिकल और इमोशनल दोनों देखने को मिलते हैं, लेकिन ओवरऑल यह बायफोर्क का साइन सैटर्न पे क्रिएट हुआ है, तो रिसोर्सेज इकट्ठा करना, अच्छा मनी जनरेट करना या मनी का यूटिलाइजेशन करने पर ये फोकस देगा। और जुपिटर पे एंड होने के कारण ये इमोशनल, सिंपैथेटिकल और सपोर्टिव टाइप का नेचर आपको दे देने वाला रहेगा, जिसके कारण आप दूसरों के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेंगे या समर्पण भाव या साफ दिल, व्यक्तित्व, ईमानदारी आपके अंदर देखने को मिलेगा। इसके बाद में यहाँ पर हम और इस पाम के अतिरिक्त ही बात करें तो आपके चंद्र के क्षेत्र पर बहुत सारी लाइंस अवेलेबल हैं। ये लाइन बहुत ज़्यादा मन भटकाती है, मन विचलित हमेशा पाया जाता है, कोई भी काम एकाग्रचित होकर कर पाना मुश्किल होता है, क्योंकि थॉट प्रोसेस, क्योंकि चंद्र की ये रेखा और मरकरी की इतनी सारी रेखा माइंड को हमेशा एक्टिव जोन में रखती है, जिसके कारण नए नए तरह के विचार, नए नए तरह की क्रियाकलाप, बातें, नए नए तरह के एक्शन लेने का मन यह करवाते रहता है। इसी कारण से मन शांत होना बहुत मुश्किल होता है और रेस्टलेसनेस का प्रॉब्लम यह देता है। नींद के शेड्यूल्स में भी प्रॉब्लम आती है। मन बहुत ज़्यादा भटकने के कारण, एकाग्रचित नहीं होने के कारण पूर्ण रूप से कोई भी काम समाप्त होना मुश्किल होता है या किसी काम का अंतिम परिणाम आना मुश्किल होता है, क्योंकि मन पूरा लग ही नहीं पाता है। चंद्र का उपाय भी करना यहाँ पर ज़रूरी है आपको, ताकि आपके मन लायक काम हो सके, मनोवांछित फल आपको मिल सके और मन शांत, एकाग्रचित, संतुष्टमय, आरामदायक हो, क्योंकि इस तरीके का चंद्र न सुख, न शांति, न सुकून, ये तीन चीज़ जो मेन चंद्र के अतिरिक्त आता है ये नहीं दे पाता है। और एक जो लाइन पहले बताई गई विया लाइसा विया, यह क्रिएट हो रही है, इसीलिए इस कंडीशन में किसी भी चीज़ का एडिक्शन लगने का योग डेवलप हो जाता है। पहले से ही इस विषय को लेकर सावधान रहे ताकि आगे आपको दिक्कत वगैरह ना आए।
अभी आते हैं वापस से अनदर पाम पिक पे। तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले आपके माइंड लाइन के विषय में, तो आपकी माइंड लाइन जुपिटर से शुरू हुई है। एम्बिशियस तो ये बनाती है, हाई थिंकिंग अप्रोच माइंडसेट देती है। यह माइंड लाइन आपकी बिल्कुल स्ट्रेट गई है और एट the end बायफोर्क का साइन लिया है। शॉर्ट माइंड लाइन होने के कारण बहुत ज़्यादा थ्योरेटिकल नॉलेज गेन नहीं करते हैं, प्रैक्टिकल स्किल्डफुल बेस टाइप का नॉलेज यह देता है। टू the point बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना, इमीडिएट एक्शन डिसीजंस लेना और दस स्टेप के काम को कैसे दो स्टेप में करना है, तो थोड़ा शॉर्टकट भी अपनाना। बायफोर्क का साइन क्रिएटिविटी, इंटेलिजेंसी और क्लेवर टाइप के पर्सनैलिटी को डेवलप करना शुरू करता है। ये कॉम्बिनेशन भी बिजनेस के लिए अच्छा होता है। अब इस माइंड लाइन में स्टार्टिंग में एक प्रोमिनेंट आइलैंड आइलैंड का साइन है और दूसरा एक मंगल रेखा के द्वारा भी आइलैंड बना हुआ है। इस तरह के आइलैंड मेंटल इंडिपेंडेंसी नहीं दे पाता है, है जिसके कारण हम अपने मन मुताबिक काम तब तक नहीं कर पाते जब तक ये आइलैंड बना रहता है। तो पहला आइलैंड का समय आपके लाइफ में चौदह से लेकर के अठारह के मिड में है, जिसमें नेगेटिव मेमोरीज, कोई प्रॉपर ग्रोथ या इंडिपेंडेंसी ना मिलना, जो बायफोर्क का विष्णु सिंबल भी इंडिकेट कर रहा है कि स्टार्टिंग लाइफ टफ होता ही है। और दूसरा जब ये ट्रायंगल माफ़ करें आइलैंड का साइन बन जाता है तो ये कॉम्बिनेशन भी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंसी नहीं दे पाता है। तकरीबन ये समय आपके जीवन का चौबीस के आसपास का है, चौबीस पच्चीस का। उसके बाद जाकर के आपकी माइंड लाइन एकदम स्टेबल होना शुरू हुई। हल्के से एक राहु रेखा ने आकर के डिस्टर्बेंस दिया थर्टी फोर से थर्टी सिक्स के मिड में। ये डिस्टर्बेंस आपको एक तरीके से भ्रमित करना, इल्यूजन्स पैदा करना और मेंटल प्रेशर बढ़ाना। इसके बाद में आपकी जो माइंड लाइन है, छोटी सी छोटी रेखाएं यहाँ से क्रॉस होना शुरू हुई, निकलना शुरू हुई, तो सक्सेस रेट डेफिनेटली यहाँ पर आपका बढ़ने वाला है। मेंटल पीस एंड हैप्पीनेस आपको लाइफ में आएगा। बायफोर्क का कॉम्बिनेशन हमेशा दो कामों में आपको लेकर के जाएगा, एक ही विषय को लेकर, एक ही विचार को लेकर अलग अलग तरीके की विचारधारा भी देगा। बायफोर्क का sign multitasking nature, multiple interest, multiple hobbies और मल्टीपल सोर्स ऑफ अर्निंग को जनरेट करने में हेल्प करता है। और ये सब कुछ सुख आपको आने वाले दो साल के अतिरिक्त में देखने को मिल जाएगा। लाइफ लाइन के ऊपर में हम देखेंगे तो यहाँ पर इस पोर्शन तक में मेजर डिस्टर्बेंस है। ये समय आपके जीवन का थर्टी फाइव और सिक्स तक का है, तो यानी इस पीरियड तक आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा अनबैलेंस थी। कभी हेल्थ, कभी फैमिली, कभी अननेसेसरी वरीज, डिस्टर्बेंस और रुकावटें, इन सभी चीज़ों का सामना करना पड़ा, क्योंकि लाइफ की एनर्जी जब डिस्टर्ब होती है तो हम किसी भी काम में पूर्ण रूप से एनर्जी नहीं लगा पाते और रिजल्ट्स भी नहीं मिल पाता है। हमारी एनर्जी बर्स्ट होती है, इधर उधर व्यर्थ होती है। तो ये सब कुछ मेजरली देखने को थर्टी सेवन तक मिल रहा है, लेकिन उसमें भी मेजर पॉइंट्स अगर हम जज करें तो थर्टी टू से थर्टी फोर का पीरियड, सत्ताईस से नाइन के मिड का पीरियड और चौबीस एंड फाइव का भी पीरियड आपके लाइफ में ज़्यादा टफ था। उसके पहले रिलेशंस एग्रेशंस के रिगार्डिंग मेंटल स्ट्रेस आपको बाईस एंड फोर के एज में आया है। राहु रेखा ने क्रॉस किया है लक लाइन को अप्रॉक्सीमेटली छत्तीस एंड सेवन में। इस पीरियड में मनी लॉस या करियर में डिस्टर्बेंस होने के योग यह दर्शा रहा है और माइंड लाइन को ये क्रॉस करके गया है इसी पीरियड में पैंतीस में, तो इस पीरियड में मेंटल डिस्टर्बेंस का सामना करना पड़ा है। अब इसमें हो ये रहा है कि आपकी जो लाइफ लाइन है उसमें ट्रायंगल के साइंस डेवलप होना शुरू हो रहे हैं। जैसे यहाँ पर एक ट्रायंगल दिखेगा, दूसरा ट्रायंगल यहाँ है, एक ट्रायंगल अंदर की तरफ भी दिखेगा आपको। ये ट्रायंगल के साइन इन्वेस्टमेंट्स अच्छे कराते हैं और शुक्र की तरफ झुका हुआ ट्रायंगल बहुत ज़्यादा मटेरियलिज्म एंड प्रॉस्पेरिटी लेकर के आता है। ये सब कुछ यहाँ आपको देखने मिलेगा छियालीस के बाद से, छियालीस सेवन के बाद से। और इसके बाद आपकी लाइफ लाइन बहुत स्मूथ हुई है। तो आपके लाइफ में करियर के रिगार्डिंग ट्रांसफॉर्मेशन या बर्थ प्लेस से दूर सेटलमेंट उनचास एंड पचास के एज के आसपास में देखने को मिलेगा। ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन यहाँ पर भी डेवलप हो रहा है लक लाइन के द्वारा भी। एक ट्रायंगल आपके मून के क्षेत्र पर भी आना शुरू हो रहा है कुछ इस इस तरीके से। ये जितने ट्रायंगल बनते जाएंगे ये सब नए नए तरह के इन्वेस्टमेंट या काम या प्रॉपर्टी को डेवलप करते जाएंगे। एक रेखा बाहर की तरफ गई है लेकिन शुक्र से भी लाइफ लाइन का कनेक्शन है, इसलिए लंबी आयु, अच्छा स्वास्थ्य रहेगा। शुक्र को बहुत ज़्यादा बल मिला हुआ है तो luxuries, comfort, royalty, standard of living, ये चार चीज़ें बढ़ती जाएगी लाइफ में हमेशा। यूनिक चॉइसेस, ब्रांडेड चीज़ें पसंद आना और रईसियत को भी ये बढ़ाएगा। मंगल के ऊपर इस तरह की आड़ी रेखा होना एग्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन के कारण नुकसान देता है। इस कंडीशन में कभी भी आवेश में आकर काम करने से बचना चाहिए और प्रॉपर्टी इश्यूज या फैमिली के रिगार्डिंग जो कुल के रिगार्डिंग जो इश्यूज रहते हैं, जैसे कजिन्स में, ब्रदर्स में और ख़ासकर भूमि से रिलेटेड काम या इश्यूज में नहीं फंसना चाहिए। इधर पर जो ये रेखा देख रहे हैं ये पितृ ऋण को भी दर्शाता है, तो इस कंडीशन में पितरों के लिए दान, धर्म, पूजा पाठ करना निश्चित रूप से चाहिए। ये आपके लाइफ में अनसर्टेनिटीज़ को ख़त्म करेगा। और शुक्र के ऊपर इतनी सारी आड़ी रेखा होना अननेसेसरी वरीज, ओवर थिंकिंग या नेगेटिव थिंकिंग के द्वारा देता है। आप जितना हो सके लोगों के साथ उठिए, मिलिए, बातचीत करिए, अपना सोशल सर्कल जितना हो सके बढ़ाइए। ये आपके लाइफ में अननेसेसरीली ट्रबल को या शुक्र के एलिमेंट्स को ठीक करता चला जाएगा, जिसके कारण मैरिड या फैमिली लाइफ में और ज़्यादा खुशहाली बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। और सबसे मेन, शुक्र जब ज़्यादा डेवलप हो तो प्लेजर्स की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, तो प्लेजर फुलफिलमेंट हो सकेगा। लेकिन यहाँ से जब कोई रेखा शुक्र के से निकल के चंद्र की तरफ जाए तो इस कंडीशन में कई मर्तबा स्ट्रेस किसी भी लेवल को लेकर के इतना ज़्यादा हाई होता है कि कुछ चीज़ों का सहारा लेना पड़ता है। उन्हीं सारी चीज़ों के सहारा लेने से यहाँ पर आपको सचेत किया जा रहा है कि आप इन सारी चीज़ों से बचिएगा। इसके बाद में फिश सिंबल का कॉम्बिनेशन डेवलप हो रहा है, तो ये कॉम्बिनेशन सडन गेन, मोक्ष के योगों को निर्मित करता है। लॉन्ग लाइफ तो आपकी है, सेवेंटी फाइव प्लस का एज आपका ईजिली यहाँ इंडिकेट हो रहा है। चंद्र का उपाय करना ज़रूरी है। और लेफ्ट पाम में हम देखेंगे तो यहाँ पर भी आप देखें ये लाइन कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जा रही है, प्लेजर लवर बनाती है ये लाइन। दूसरा, यहाँ भी सेल्फ मेड लक लाइन थी, लेकिन मून लक लाइन स्ट्रांगली आगे की तरफ बढ़ गई। पार्टनर या बाहरी दुनिया लोगों के सहयोग से आप आगे बढ़ेंगे। इधर भी क्रॉस का साइन है, तो आप बहुत सारे कामों में उलझते हैं, बहुत सारे काम करने की चेष्टा रखते हैं, परिणाम नहीं मिलता है, क्योंकि एक तो मल्टीपल लाइन से सन पे जो मल्टीपल डिज़ायर दे रही है और क्रॉस का साइन है जिसके कारण रिजल्ट्स फुलफिल हो नहीं पा रहा है। इस पे ध्यान दीजिए। और इधर पर मरकरी माउंट बिल्कुल ठीक है, आउटर मार्स से ये रेखा आ रही है, तो ये रेखा मानसिक बल को तो बढ़ाती है, लेकिन कहीं ना कहीं एग्रेशन, फ्रस्ट्रेशन के कारण या गलत निर्णय लेने के कारण कोर्ट कचहरी का मामला भी दे सकती है पर्सनल लाइफ में। ये सब रेखाएं। इधर मंगल को थोड़ा आपको स्टेबल रखने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग आड़ी रेखाएं आती हुई दिखाई दे रही है, जो मेजर एक्सीडेंट्स, घटना दुर्घटना और इन सभी तरह के कोर्ट केस वगैरह इन सब चीज़ों में उलझा सकती है। ये रेखा अभी भी अवेलेबल है, तो इसके चांसेस अभी भी हैं कि यह आपको आगे दिक्कत दे, इसलिए इसके रिगार्डिंग जो प्रिकॉशन बताया आपको पितृ पूर्वजों के लिए काम करना, वो आपको करना है, और और मेजर सजेशन आपको इसके रिगार्डिंग भेज दिया जाएगा। बाकी माइंड लाइन यहाँ डिक्लाइन है, तो थोड़ा डीप थिंकर यहाँ पर यह कॉम्बिनेशन बना रहा है, और बायफोर्क का साइन बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत अच्छा फल दे सकेगा। जितना ज़्यादा आप लाइफ में प्रैक्टिकल लॉजिकल होते जाएंगे, सेल्फ फोकस आपका बढ़ता जाएगा, कूल कामनेस वे में काम करेंगे और मेजर लाइफ में रिस्क या डिसीजंस ले सकेंगे अपने करियर के रिगार्डिंग। ये उतना ज़्यादा आपके लाइफ में नेम, फेम, वेल्थ, इन तीनों चीज़ों को बढ़ाता जाएगा। इधर पे फिश सिंबल का साइन लाइफ लाइन से ही कनेक्टेड है, बहुत प्योर फिश है ये, इस तरीके से ये डेवलप हुआ है पूरे टेल्स के साथ में। तो ये कॉम्बिनेशन आपकी लाइफ में किसी भी तरह, क्योंकि ये शुक्र के अतिरिक्त भी आ रहा है और लाइफ लाइन के एंड में भी है, सब डिज़ायर एम्बिशन आपके फुलफिल हो जाने वाले लाइफ में, कोई भी पेंडिंग नहीं रहेगा। इसलिए मोक्ष और बहुत ज़्यादा मटेरियलिज्म को एंजॉय करते हुए आप देखने को मिलेंगे फोर्टी एट एंड नाइन के बाद, फिर कंटिन्यू लगातार फैमिली के द्वारा बहुत मेजर सपोर्ट आपको मिल सकेगा, इसीलिए ये कॉम्बिनेशन इतना ज़्यादा स्ट्रांग है। जितना अच्छा हो सके सोचिए, बोलिए, सुनिए, उतना ज़्यादा आपका चंद्र अच्छा होता जाएगा, उतने अच्छे अच्छे थॉट्स आते जाएंगे और उतना ज़्यादा लाइफ आपका इंटरनल वे से, इंटरनल वर्ल्ड के अकॉर्डिंग ही स्मूथ होता चला जाएगा। आशा करता हूँ आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रह गया हो तो ज़रूर पूछें। तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।